हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel study and motivation with K two पर। शुरू करते हैं आज के टॉपिक से। History में हमारा आज का टॉपिक है प्रागैतिहासिक काल। इसमें मैंने जो है कुछ सिलेक्टिव प्रश्न लिए हैं जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बार बार पूछे जाते हैं। तो देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। इसमें हमारा पहला प्रश्न है, जिस काल में मनुष्य ने घटनाओं का लिखित विवरण नहीं दिया है उसे क्या कहते हैं? जिसमें लिखित विवरण नहीं मिला है उसे कहते हैं प्रागैतिहासिक काल। ठीक है, अगला प्रश्न है, जिस काल में मनुष्य ने घटनाओं का लिख घटनाओं को लिखा लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सका उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं आद्य ऐतिहासिक काल। ठीक है, अगला, इसके अंतर्गत जो है पच्चीस सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व के मध्य का काल आता है। ये आप ध्यान रखेंगे। कई बार जो है सन पूछ लिया जाता है कि कितने से कितने ईसा पूर्व के बीच जो है आद्य ऐतिहासिक काल रहा। ठीक है, अगला प्रश्न है, जिस काल में लिखित सामग्री उपलब्ध है उसे क्या कहते हैं? जिस काल की हमें लिखित सामग्री उपलब्ध है उसे कहते हैं ऐतिहासिक काल। और इसी काल में जो है मनुष्य सभ्य बन चुका था। ठीक है, अगला प्रश्न है, पाषाण काल को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसे तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, पूरा पाषाण काल कब से कब तक चला? तो पूरा पाषाण काल जो है अज्ञात काल से आठ हज़ार ईसा पूर्व तक चला। अज्ञात काल का मतलब है जो कि पहले का काल है लेकिन उसका एग्जैक्ट टाइम पता नहीं है, मतलब कि कौन से पीरियड से वो शुरू हुआ है, तो इसीलिए उसे अज्ञात काल का नाम दिया गया है। ठीक है, पूरा पाषाण काल को आखेटक एवं खाद्य संग्राहक काल भी कहा जाता है। ठीक है, अगला है, मध्य पाषाण काल कब से कब तक चला? तो जो मध्य पाषाण काल है वो आठ हज़ार ईसा पूर्व से चार हज़ार ईसा पूर्व तक चला। ठीक है, अगला प्रश्न है, नवपाषाण काल कब से कब तक चला? तो नवपाषाण काल जो है चार हज़ार ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक चला। ठीक है, अगला प्रश्न है, पूरा पाषाण काल कलाकृति की खोज कहाँ पर हुई? कहाँ होगा ये, खान नहीं होगा, कहाँ पर हुई? ठीक है, तो इसकी जो कलाकृति की खोज है वो हुई पलवरम में, जो कि मद्रास में है। ठीक है, आग की खोज किस काल में हुई? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये प्रश्न एग्जाम में कि आग की खोज किस काल में हुई। तो आपको याद रखना है हमेशा कि पूरा पाषाण काल में जो है आग की खोज हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, पूरा पाषाण काल में जीविका साधन, आजीविका का साधन क्या था? ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा शिकार। शिकार के थ्रू जो है वो अपना, अपनी आजीविका चलाते थे। ठीक है, अगला है शवाधान देह संस्कार की प्रक्रिया किस काल में शुरू हुई? तो ये शुरू हुई मध्य पाषाण काल में। ठीक है, अगला प्रश्न है पहिए की खोज किस काल में हुई? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पहिए की खोज जो है किस काल में ये हुई थी? नवपाषाण काल में। ठीक है, कब हुई? नवपाषाण काल में। अगला है कृषि का आविष्कार कब हुआ? तो जो कृषि का आविष्कार है वो भी नवपाषाण काल में हुआ। पहिए की खोज नवपाषाण काल में हुई और कृषि की खोज भी, कृषि का आविष्कार भी नवपाषाण काल में हुआ था। अगला प्रश्न है नवपाषाण काल में मनुष्य किसकी पूजा करते थे? किसी को तो पूजते होंगे देवी देवता, तो वो जो है मातृ देवी को की पूजा करते थे। ठीक है, अगला प्रश्न है भवन निर्माण की शुरुआत कब हुई? तो भवन निर्माण की शुरुआत भी नवपाषाण काल में हुई। पहिए की शुरू खोज हो गई और कृषि की खोज हो गई और आपका भवन निर्माण यानी कि जो भवन इमारतें बनानी शुरू की, घर बनाने शुरू किए, वो बनाने शुरू किए नवपाषाण काल में। ठीक है, अगला प्रश्न है मनुष्य में मनुष्य में स्थायी निवास की प्रवृत्ति किस काल में आई? जो स्थायी निवास की प्रवृत्ति जो है मनुष्य में नवपाषाण काल में आई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है मनुष्य ने सबसे पहले किसे पालतू बनाया? ये बहुत बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। सबसे पहले जो पालतू बनाया वो कुत्ते को पालतू बनाया था। ठीक है, अगला है मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? तो मनुष्य ने सबसे पहले तांबा धातु का प्रयोग किया था और तांबे से उसने कुल्हाड़ी बनाई थी। कई बार पूछ लेता कि सबसे पहले जो है तांबे का प्रयोग तो किया धातु में, लेकिन उससे बनाया क्या? तो उससे सबसे पहले कुल्हाड़ी बनाई। और जी ये खोज जो कुल्हाड़ी मिली है वो मिली अतिरमपक्कम चेन्नई से प्राप्त हुई है। ठीक है, अगला प्रश्न है अन्न उत्पादक स्थल कहाँ से प्राप्त हुए? जो खाने का अन्न अनाज जो है उसका उत्पादक स्थल प्राप्त हुआ मेहरगढ़, जो कि बलूचिस्तान में यानी कि पाकिस्तान में। ठीक है, सबसे पहले कौन सी फसल उगाई गई? तो सबसे पहले उगाई गई जौ और गेहूं। ठीक है, अगला प्रश्न है भारत में सबसे प्राचीन नगर कौन सा है? तो जो भारत में सबसे प्राचीन नगर है वो है मोहनजोदड़ो, जो कि कहाँ है? पाकिस्तान में। कई बार पूछ लेता है कि मोहनजोदड़ो कहाँ है, मेहरगढ़ कहाँ है, तो आपको ये पता होना चाहिए सारे के सारे कहाँ हैं। ठीक है, अगला है भारत में किन पहाड़ियों से जीवाश्म के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? जैसे मतलब हड्डियाँ वगैरह जो है वो प्राप्त हुए हैं शिवालिक से, ठीक है, आप याद रखेंगे ये शिवालिक से प्राप्त हुए हैं, जो शिवालिक में जो है सोहन नदी की घाटी से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में मनुष्य संबंधी प्रथम प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? कि मनुष्य पहले भी थे या कब से थे, जो भी है, ये सब कहाँ से प्राप्त हुआ? तो इसमें से ये जो प्राप्त हुआ था नर्मदा घाटी से, नर्मदा घाटी से हुआ, और ये जो है मध्य प्रदेश में, और यहाँ पर जो सबसे पहले मनुष्य की खोपड़ी मिली थी, ठीक है। अगला प्रश्न है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियन। याद रखिएगा, ये बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियन। होमोसेपियन जो धरती पर है तीन से तीस से चालीस हजार ईसा, सॉरी, तीस से चालीस हजार वर्ष पूर्व आए थे, यानी कि तीस से चालीस हजार वर्ष पहले आए थे, ठीक है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे प्राचीन सभ्यता कौन सी है? जो भारत में सबसे प्राचीन सभ्यता है वो है हड़प्पा सभ्यता, और हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे, इसीलिए मैंने ये लास्ट क्वेश्चन रखा इसका, ठीक है। लेकिन आप याद रखिएगा सबसे पुरानी सभ्यता है ये प्राचीन सभ्यता, ठीक है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और साथ ही अगर आपको History की प्लेलिस्ट में जाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको Hindi History दोनों की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। Thank you for watching, मुस्कुराते रहिए।